Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the disease thyroid. तो THYROID DISEASE के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे और आज का हमारा मेन टॉपिक है ऑन HYPOTHYROIDISM, कि जो HYPOTHYROIDISM की जो कंडीशन कि जिसके अंदर जो अंडर एक्टिव हमारी THYROID GLAND की जो THYROID GLAND होती है वो अंडर एक्टिव होती है या फिर रहती है इनएक्टिव। कि यहाँ पे जो ये हम ग्लैंड देख रहे हैं कि जो butterfly शेप की होती है वो ग्लैंड हमारे यहाँ पे जो गले के भाग में होती है ये जगह पे। कि ये आप देख सकते हैं कि THYROID DISEASE के कारण ये ग्लैंड का जो साइज़ है वो इंक्रीज हुआ है और इन्फ्लेमेशन भी हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यही होता है THYROID DISEASE के जिसके अंदर अफेक्ट होती है हमारी THYROID GLAND. तो उसको किस तरह से हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं, कौन से मेडिसिन्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं, वो सभी के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे कि किस तरह से THYROID DISEASE की ट्रीटमेंट की जाती है और कौन से मेडिसिन्स उसके अंदर प्रीफर किए जाते हैं। तो शुरू करते हैं लेक्चर के अंदर डिटेल में। So expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Raval, B Pharm M Pharm in pharmaceutics, PhD pursuing, assistant professor and founder of PharmaRocks, pursuing the PhD from Gujarat Technological University, Ahmedabad, Gujarat. So आप सभी का बहुत ही धन्यवाद है कि आप सभी के सपोर्ट के कारण PharmaRocks ने अपने एक लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर कंप्लीट किए हैं और जिसके कारण यूट्यूब क्रिएटर अवार्ड से हमें सम्मानित किया गया है कि जो सिल्वर क्रिएटर अवार्ड होता है। तो again thank you for be in a one lakh family of a PharmaRocks. So updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, उसके लिए सब्सक्राइब करिए चैनल को, प्रेस करिए bell icon and never miss any video of PharmaRocks. PharmaRocks ने अब आपका मोबाइल ऐप भी लॉन्च कर दिया है कि मोबाइल ऐप के ऊपर भी आप स्टडी मटेरियल है, टेस्ट सीरीज, वीडियो लेक्चर वगैरह एक्सेस कर पाते हैं। तो ये सभी फीचर्स को एक्सेस करिए अफोर्डेबल प्राइस के अंदर PharmaRocks के ऐप ऊपर। अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए, अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दी है। तो THYROID GLAND के जिसका जो लोकेशन है वो जस्ट बिलो द larynx, की जस्ट बिलो द larynx, की जो हमारा larynx होती है उसके कम्प्लीटली नीचे होती है ये THYROID GLAND, और यही ग्लैंड अफेक्ट होती है THYROID DISEASE के अंदर। कि यहाँ पे THYROID GLAND आप देख सकते हैं कि जो हमारे गले के भाग में आई हुई है, और उसके दो लोब होते हैं, एक राइट साइड का लोब और एक लेफ्ट साइड का लोब। तो समझो कि मैं येलो करता हूँ तो ये वाला येलोविश पोर्शन राइट साइड का है, फिर ये वाला येलोविश पोर्शन लेफ्ट साइड का है, और ये दोनों को जो कनेक्ट करेगा मिडल पीस जिसको हम कहते हैं वो है isthmus. तो ये खास याद रखिए ये वाला कि isthmus यहाँ पे लिखा है, और ये वाला पोर्शन दिस वन। तो ये हो गई THYROID GLAND की इंफॉर्मेशन और उसका जो मेन शेप है तो butterfly शेप कहा जाता है। This gland have a butterfly shape and it is the very useful gland of our body कि जो इन्वॉल्व है हार्मोन्स रिलीज करती है कि जो कहे जाते हैं थायराइड हार्मोन्स। और थायराइड हार्मोन्स कैसे प्रोड्यूस करते हैं, तो हम जो फूड लेते हैं उसमें जो आयोडीन होता है वो आयोडीन को यूटिलाइज करके थायराइड हार्मोन बनाती है, और ये थायराइड हार्मोन आगे जाके एनर्जी प्रोड्यूस करने में हेल्प करते हैं। तो ये है इम्पोर्टेंस ऑफ THYROID GLAND कि उसके दो हार्मोन के नाम आप खास याद रखिए कि उसके जो थायराइड के जो फॉलिकल्स होते हैं कि जो उसके स्ट्रक्चरल यूनिट है, कि THYROID GLAND के स्ट्रक्चरल यूनिट की जिसको हम कहते हैं thyroid follicles, कि जो T3 and T4 नाम के दो हार्मोन्स कि जो कहे जाते हैं थायराइड हार्मोन। T3 मतलब triiodothyronine and T4 it means thyroxine. ये दोनों हार्मोन्स सीक्रेट होते हैं THYROID GLAND में से। And iodine is necessary for the synthesis of this hormone. और जब आयोडीन जो है वो नेसेसरी है, आयोडीन समझो कि नहीं होगा तो ये हार्मोन्स जो का फॉर्मेशन नहीं होगा, बिकॉज ये हार्मोन के जो स्ट्रक्चर के अंदर आयोडीन जो है वो प्रेजेंट होता है। तो आयोडीन नेसेसरी बन जाता है थायराइड हार्मोन बनने के लिए। एंड यहाँ पे समझिए कि जो थायरोक्सिन है उसके पास टोटल चार एटम है आयोडीन के, एंड जो T3 है उसके पास है थ्री एटम्स ऑफ आयोडीन। तो अगर समझो कि आपके खाने के अंदर आयोडीन ही नहीं है तो आयोडीन की डेफिशिएंसी होगी, और आयोडीन की जब डेफिशिएंसी होती है तो उसके कारण थायराइड रिलेटेड प्रॉब्लम जो है वो पेशेंट को हो सकता है।
तो ये था थायराइड ग्लैंड का इंट्रोडक्शन। फंक्शन जान लेते हैं T3 and T4 के। तो दोनों हार्मोन्स इन्वॉल्व होते हैं हमारे बॉडी के मेटाबॉलिज्म के अंदर। कि ये तो आपको पता चल गया कि थायराइड ग्लैंड की जो आयोडीन को यूटिलाइज करके T3 and T4 दोनों को प्रोड्यूस करती है। अब T3 and T4 दोनों प्रोड्यूस हो गए। नेक्स्ट है अब ये रिलीज होंगे और एंटर होते हैं हमारे ब्लड स्ट्रीम के अंदर। एंड ब्लड स्ट्रीम के अंदर जब कोई भी हार्मोन मिक्स हो जाता है तो पूरे सिस्टेमिक सर्कुलेशन के अंदर वो ट्रांसपोर्ट होता है, transported throughout the body where they control metabolism. Metabolism को कंट्रोल करेंगे एंड कन्वर्ट करेंगे ऑक्सीजन एंड कैलोरीज को लास्ट में एनर्जी के अंदर। तो मैंने जो आपको समरी बताई थी कि जो थायराइड हार्मोन है वो एनर्जी प्रोड्यूस करने में हेल्प करते हैं। तो जब किसी पर्सन को थायराइड रिलेटेड प्रॉब्लम होता है और उसमें दो कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जब ये हार्मोन के सिक्रेशन के अंदर डिस्टर्बेंस होता है किसी भी तरह से, तो जो हम कहते हैं कि अलग-अलग जो कोजेज हम कहते हैं कि डिसीज होने के जो रीजंस कि जिसको हम कोजेज कहते हैं, वो कोजेज के कारण जब डिस्टर्बेंस होता है इनके रिलीज के अंदर, तो उसके कारण thyroid related disease and disorders होते हैं। और उसमें दो main major disease hyperthyroidism and hypothyroidism. तो प्रीवियस लेक्चर में हमने हाइपरथायरॉयडिज्म के बारे में आपको डिटेल में समझाया, कौन से मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब की जाती है, आयोडीन थेरेपी, सर्जरी, वो सब ऑप्शन रहते हैं हाइपरथायरॉयडिज्म के, जिसके अंदर ग्लैंड जो है वो ओवर एक्टिव होती है और एक्सेसिव सिक्रेट करती है थायराइड हार्मोन को, जिसके कारण एनलार्जमेंट भी होता है ग्लैंड का। ये एक सिम्टम होता है कि ग्लैंड जो है वो पर्सन की यहाँ पे एनलार्ज हो जाती है। तो ये था हाइपरथायरॉयडिज्म। उससे कंप्लीटली रिवर्स या ऑपोजिट कंडीशन हम कहें तो HYPOTHYROIDISM. तो हाइपो में जो ग्लैंड है वो आपकी अंडर एक्टिव है और अंडर एक्टिव ग्लैंड, ग्लैंड होती है जब, तो वो इनसफिशिएंट प्रोड्यूस करती है थायराइड के हार्मोन्स, और वो भी लॉन्ग टाइम तक, जिसके कारण काफ़ी सारे कॉम्प्लिकेशंस जो है वो देखने को मिलते हैं।
From resistance of the peripheral tissue to the effect of thyroid hormone is rarely, कि जो मेटाबॉलिक प्रॉब्लम्स के कारण या फिर जो दूसरे जो कोजेज हम कहते हैं कि रेजिस्टेंस है, और जब रेजिस्टेंस डेवलप होता है तो कोई हार्मोन्स जो है वो सीक्रेट नहीं होते पाते अच्छे से, या फिर इनसफिशिएंट अमाउंट के अंदर वो प्रोड्यूस होते हैं। तो ये कंडीशन तब बनती है कि जब हार्मोन्स जो है वो कम सीक्रेट हो रहे हैं और उसका कारण होता है मेन ग्लैंड आपकी जो हो जाती है अंडर एक्टिव। अंडर एक्टिव में लिख सकता हूँ यहाँ पे अंडर एक्टिव थायराइड ग्लैंड, कि थायराइड ग्लैंड आपकी अंडर एक्टिव है और वो रिड्यूस कर रही है सिक्रेशन थायराइड हार्मोन का, कि यहाँ पे T three and T four दोनों के सिक्रेशन पे अफेक्ट होगा और काफ़ी लेस अमाउंट के अंदर सीक्रेट हो गए। तो ये कंडीशन प्रोड्यूस होती है HYPOTHYROIDISM के अंदर। तो HYPOTHYROIDISM में मैं देखूँ तो जो डिफरेंस की हम बात करते हैं तो T three and T four का लेवल यहाँ पे रहता है हाई, तो यहाँ पे लो लेवल है T three and T four के। यहाँ पे टी एस एच लो है, जबकि यहाँ पे टी एस एच का लेवल इंक्रीज होता है और यहाँ पे टी एस एच डाउन होता है। तो ये हो गए डायग्नोसिस रिलेटेड बात। अब सिम्टम्स के रिलेटेड डिफरेंस देखें तो जो HYPERTHYROIDISM का पेशेंट गर्मी सहन नहीं कर पाता, इंटॉलरेंस टू हीट, जबकि ये पेशेंट को ठंड सहन नहीं होती, इंटॉलरेंस टू कोल्ड। यहाँ पे डायरिया होता है हाइपर के अंदर, हाइपो में कॉन्स्टिपेशन होता है। यहाँ पे बल्जिंग आई होती है, जबकि यहाँ पे आईलिड एंड फेशियल इडीमा देखने को मिलता है। यहाँ पे पेशेंट का वेट लॉस होता है, जबकि यहाँ पे वेट गेन होता है। एपेटाइट इंक्रीज होती है, जबकि एपेटाइट डिक्रीज होती है। तो देखिए एरोज एक दूसरे के ऑपोजिट में रहते हैं कि वेट लॉस तो सामने इंक्रीज इन एपेटाइट फिर भी वेट लॉस, जबकि यहाँ पे डिक्रीज इन एपेटाइट फिर भी वेट गेन। और उसके HYPOTHYROIDISM के रिलेटेड जो डिसीजेस हम कहें तो Cretinism एंड Myxoedema, ये जो दो डिसीज है वो HYPOTHYROIDISM रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस है कि समझिए कि HYPOTHYROIDISM जब किसी को होता है तो आगे जाके उसको Cretinism एंड Myxoedema होता है। और HYPERTHYROIDISM के अंदर गोइटर इंक्लूड होता है, ग्रेव्स डिसीज है, पेपिलरी कार्सिनोमा वगैरह हम इन्वॉल्व करते हैं HYPERTHYROIDISM के अंदर।
तो अब समझिए दोनों को ये ग्राफिकली भी आप समझ सकते हैं कि हाइपो एंड HYPERTHYROIDISM की जो हमने बात की कि पेशेंट HYPOTHYROIDISM का जिसको ठंड सहन नहीं होती, जिसके कारण आप देख सकते हैं कि काफ़ी स्वेटर वगैरह उसने पहने हैं, मफलर लगाया हुआ है, जबकि HYPERTHYROIDISM का पेशेंट को गर्मी सहन नहीं होती, जिसके कारण वो हाथ में फैन लेकर ही घूम रहा है। ऐसा जस्ट कार्टून बनाया हुआ है कि जिससे आपको पता चले। और ये कार्टून में इंटॉलरेंस टू कोल्ड है, ठंड सहन नहीं होती। यहाँ पे कॉन्स्टिपेशन, तो यहाँ पे डायरिया होता है। तो ये सब सिम्टम्स हमने प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस किए थे। तो अब शुरू करते हैं हमारा मेन टॉपिक HYPOTHYROIDISM कि hypothyroidism is when the thyroid gland does not produce enough thyroid hormone. Does not produce. Hyper में ऐसा हो रहा था कि ओवर एक्टिव ग्लैंड थी, एक्सेसिव सीक्रेट कर रही थी, कि जबकि यहाँ पे इनफ थायराइड हार्मोन ही प्रोड्यूस नहीं हो रहा to meet the need of the body. So the thyroid gland does not produce enough thyroid hormone which our body needs every day. कि जो हमारी बॉडी को हर दिन जितना थायराइड हार्मोन्स की ज़रूरत होती है उतना प्रॉपर अमाउंट में थायराइड हार्मोन प्रोड्यूस नहीं होते, और उसका मेन रीज़न है कि आपकी ग्लैंड है under active. The gland is the under active. The opposite is hyperthyroidism where the thyroid produce too much thyroid hormone, की जो ग्लैंड वहाँ पे एक्सेसिव अमाउंट में थायराइड हार्मोन प्रोड्यूस करती है, जबकि यहाँ पे उससे कम्प्लीटली ऑपोजिट है, बहुत ही कम अमाउंट में प्रोड्यूस हो रहा है। तो insufficient production of thyroid hormone for prolong period of time की जो अभी हमने बात की। तो उसके हम कोजेस देखें तो प्राइमरी कोजेज ये है HYPOTHYROIDISM के प्राइमरी कोजेस कि समझो कि पोस्ट एब्लेटिव, पोस्ट एब्लेटिव उसका मतलब होता है आफ्टर सर्जरी और रेडियो आयोडीन थेरेपी। तो समझो कि पहले पर्सन को HYPERTHYROIDISM था, बट आपने सर्जरी करवाई और सर्जरी करने के बाद ऐसा हुआ कि आपकी ग्लैंड जो पहले ओवर एक्टिव थी वो अब अंडर एक्टिव हो गई। बराबर, जो आप पॉइंट समझते होंगे कि जो हमने प्रीवियस लेक्चर की जो आपने शायद नहीं देखा होगा तो पहले वो लेक्चर ज़रूर से चेक करिए। यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करिए या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी होगी, या फिर आई बटन पे क्लिक करोगे तो इजीली आपको HYPERTHYROIDISM का लेक्चर मिल जाएगा। तो HYPERTHYROIDISM में हमने मेडिसिन्स के अलावा दो TREATMENT की बात की थी, एक सर्जरी या फिर रेडियो आयोडीन थेरापी की हमने बात की थी TREATMENT के अंदर।
तो ट्रीटमेंट के बाद समझो कि आपकी ग्लैंड जो पहले ओवर एक्टिव थी वो अब हो जाती है अंडर एक्टिव, और उसके हम रीज़न कहें तो सर्जरी के कारण या फिर रेडियो आयोडीन थेरेपी के कारण कि जो कहा जाता है पोस्ट एब्लेटिव। फिर प्राइमरी आइडियोपैथिक HYPOTHYROIDISM, फिर हाशिमोटो थायरोइडिटिस, आयोडीन की डेफिशिएंसी है आपके अंदर, कंजेनिटल बायोसिंथेटिक डिफेक्ट है, फिर डिसॉर्मो डिसॉर्मोनोजेनेटिक गॉइटर है, तो उसके भी कारण आपको HYPOTHYROIDISM हो सकता है। तो ये है उसके प्राइमरी कॉजेस। सेकेंडरी कॉजेस में देखें तो पिट्यूटरी और हाइपोथैलेमिक फेल्योर, ये अनकॉमन है बट एक फैक्टर है सेकेंडरी कि कई बार समझो कि पिट्यूटरी और हाइपोथैलेमिक फेल्योर के कारण भी ये ग्लैंड के जो फंक्शन है उसके ऊपर अफेक्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पे समझिए Causes of Hypothyroidism, ये वाले पॉइंट में समझना है आपको। एक तो आयोडीन की डेफिशिएंसी इन डाइट, फिर inflammatory process of tissue of thyroid gland, कि आपकी जो थायराइड ग्लैंड है उसके अंदर इन्फ्लामेशन हुआ है, कंप्लीट और partial removal of thyroid gland, समझे कि आपकी थायराइड ग्लैंड ही सर्जरी करने के बाद रिमूव कर दी गई है। फिर अनफेवरेबल एनवायरमेंटल फैक्टर्स जैसे कि radioactive radiation, work in harmful production, क्या आप ऐसे यूनिट के अंदर काम करें कि जहाँ पे रेडियो एक्टिव रेडिएशन का सिक्रेशन होता है। तो रेडियो एक्टिव जो रेज होते हैं कि जो हम रेडियो एक्टिव विकिरण कहते हैं उसके कारण भी ये ग्लैंड के फंक्शन के ऊपर अफेक्ट हो सकता है। फिर anomalies in intrauterine development of the organs of the endocrine system. Anomalies मतलब कि ऐसी कंडीशन कि जिसके अंदर जो आ, आपके जो ऑर्गन्स होते हैं एंडोक्राइन सिस्टम के वो प्रॉपर समझे कि डेवलप नहीं होते, जिसके कारण उनके जो हार्मोन्स होते हैं वो प्रॉपर सीक्रेट नहीं होते। तो थायराइड ग्लैंड का भी ऐसा ही है कि समझो कि एनोमालीज है उसके अंदर, प्रॉपर ऑफ स्टार्टिंग से ही वो उसके डेवलपमेंट नहीं हुआ, अच्छे से ग्रोथ नहीं हुई ग्लैंड की।
बर्थ से ही समझो कि किसी चाइल्ड को ये प्रॉब्लम था और आगे जाके भी ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं हुआ है, तो ये कंडीशन प्रोड्यूस होती है HYPOTHYROIDISM की। फिर the use of radioactive iodine for therapeutic purpose, कि रेडियो एक्टिव iodine I thirty one समझो कि यूज़ किया गया है और उसके साइड इफेक्ट के तौर पे ग्लैंड जो पहले हाइपर एक्टिव थी वो अंडर एक्टिव हो जाती है। फिर drug therapy depressing thyroid function, कुछ ऐसी ड्रग्स होती है कि जो थायराइड हार्मोन के जो सिक्रेशन के ऊपर अफेक्ट करती है और उनके कारण थायराइड हार्मोन का जो फंक्शन है वो चेंज होता है and damage and inflammation of hypothalamus. तो ये जो हमने कोजेस सीखे वो सभी कोजेस को आपको अच्छे से याद रखना है शुरुआत से। ये फर्स्ट वाला, ये सेकंड, फिर ये third, four, five, six, seven and ये एट ऐसे कोजेस है कि जो आपके लिए हैं मोस्ट आईएमपी। तो इतने पॉइंट तो अच्छे से आपको याद रखने ही है Causes of Hypothyroidism और उसके कारण होने वाले जो मेन दो कॉम्प्लिकेशंस की हम बात करें तो एक है Cretinism, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला चिल्ड्रन कि जिसके अंदर Cretinism है और ये Myxoedema की कंडीशन। तो Cretinism एंड Myxoedema दोनों HYPOTHYROIDISM के मेन कॉम्प्लिकेशंस है और जिसके हम सिम्टम्स देखें तो पेशेंट को फटीग रहता है, थकान होती है, इंक्रीज सेंसिटिविटी टू कोल्ड, ठंड सहन नहीं होती, constipation, dry skin, weight gain होता है यहाँ पे, पफी फेस रहता है आपका कि फेस जैसे स्वेलो हो, पफी जैसा आपका फेस होता है, हॉर्सनेस रहती है साउंड के अंदर, मसल्स के अंदर weakness, elevated blood cholesterol level, muscle aches होते हैं, फिर टेंडरनेस एंड स्टिफनेस पाई जाती है, पेन, स्टिफनेस और swelling in your joint, heavier than normal और irregular menstrual periods. Menstrual period पे ये अफेक्ट करता है और मेंस्ट्रुएशन जो पीरियड है वो एबनॉर्मल हो सकते हैं, इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल हो सकता है, हेयर यहाँ पे थिनिंग हो सकते हैं, हार्ट रेट आपके स्लो हो जाते हैं, डिप्रेशन रहता है, impair memory and enlargement of thyroid gland कि जिसको हम कहते हैं गोइटर।
तो यहाँ पे देखिए SYMPTOMS OF HYPOTHYROIDISM कि weight gain, hair loss, dry skin, constipation, nausea, painful and prolong menstruation, irritability, anxiety, depression, insomnia, increase blood pressure and cholesterol, chills, convulsion and increase fatigue. तो ये सिम्टम्स आपको याद रखने हैं। डायग्नोसिस की हम बात करें तो पहले तो फिजिकल एग्जामिनेशन पेशेंट का, फिर उसकी मेडिकल हिस्ट्री, फिर ब्लड टेस्ट के अंदर टीएसएच का लेवल चेक किया जाता है कि यहाँ पे जो टीएसएच है वो हाई लेवल होगा, इंक्रीज होगा टीएसएच का लेवल, जबकि T three and T four low level में होंगे। तो ये एक डायग्नोस्टिक फीचर है मेन कि जब आप ब्लड टेस्ट परफॉर्म करते हैं किसी पर्सन का तो उसके अंदर स्पेशली ये देखा जाता है। फिर उसके बाद एमआरआई भी कर सकते हैं आप पेशेंट की, एंड अल्ट्रासाउंड कि जो THYROID GLAND के आसपास का रीजन का है आप अल्ट्रासाउंड जो है वो करवा सकते हैं पेशेंट का, कि जिससे पता चलता है ग्लैंड के साइज एंड शेप के बारे में, तो उससे भी डायग्नोसिस होती है THYROID DISEASES की। और जब आपके ब्लड टेस्ट में आपको पता चले कि, अ, मेन तो T three and T four दोनों का लेवल जो है यहाँ पे डाउन है और टीएसएच का लेवल इंक्रीज है, तो वो कंफर्म होता है टेस्ट एज अ HYPOTHYROIDISM. तो ये जो नॉर्मल से ये नॉर्मल वैल्यूज़ आप अच्छे से याद रखिए एग्जामिनेशंस के लिए कि टी फोर कि जिसका लेवल है 4.6 से लेकर 12, अ, माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर है। फिर टी थ्री का लेवल आप देखो 80 से लेकर 180 नैनोग्राम पर डेसीलीटर, और टीएसएच का लेवल कि जो 0.5 से लेकर 6 माइक्रो यूनिट पर एमएल है। तो जब अब देखिए कि पर्सन को HYPOTHYROIDISM है तो ये दोनों की वैल्यूज़ ये नॉर्मल से डाउन होगी और ये वाला वैल्यू आपको इंक्रीज मिलेगा इन ब्लड टेस्ट। तो पर्सन के ब्लड टेस्ट के अंदर ये दो वैल्यूज़ जो है वो होगी इंक्रीज, सॉरी ये दो वैल्यू होगी डिक्रीज हो जाएगी और ये वैल्यू इंक्रीज होगा। तो ये ध्यान रखिए डायग्नोसिस के अंदर।
अब बात करते हैं हम Cretinism की। तो cretinism is a child with severe hypothyroidism present at birth और developing with first two years of postnatal life. तो Cretinism जो है यहाँ पे क्या होता है, मेन मेन पॉइंट पे हम फोकस करेंगे और फिर उसके मेडिसिन्स के बारे में जानते हैं। तो Cretinism की जो स्पेशली चाइल्ड चिल्ड्रंस को होता है कि मदर टू इट्स फीटस जो हम बात करते हैं, तो वैसे कि विथ बर्थ ही ये चिल्ड्रन को HYPOTHYROIDISM है और प्रेजेंट एट बर्थ और डेवलप होता है first two years of postnatal life के अंदर। तो जो न्यूबॉर्न्स के अंदर स्पेशली कि जब हार्मोन्स कम अमाउंट के अंदर सिक्रेट होता है तो ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जो प्रॉपर जो है वो ग्रोथ नहीं होती, जिसके कारण स्पेशली तो न्यूरोलॉजिकल फंक्शन ये चिल्ड्रन के इम्पेयर होते हैं। स्टंटेड ग्रोथ मतलब कि प्रॉपर उसकी ग्रोथ नहीं होती एंड फिजिकल डिफॉर्मिटीज़ हमें देखने को मिलती है कि जो नॉर्मल चिल्ड्रन के कंपेयर में ये चिल्ड्रन अच्छे से अपनी ग्रोथ नहीं कर पाता और स्पेशली कि जो उसका डेवलपिंग स्टेट होता है, डेवलपिंग पीरियड होता है, उसी पीरियड के अंदर जब उसको कम अमाउंट में थायराइड हार्मोन मिलते हैं तो उसकी एसेंशियल ग्रोथ नहीं होती प्रॉपर, कि this hormones are essential for healthy growth of brain and nervous system development. कि छोटे बच्चों के अंदर, न्यूबॉर्न्स के अंदर और उसके बाद जो दो या तीन साल का जो डेवलपिंग स्टेज होता है वो स्टेज में ये हार्मोन मेनली काम करते हैं ग्रोथ के अंदर, एज वेल एज जो नर्वस सिस्टम एंड जो हमारा ब्रेन है कि जो हम सेंट्रल नर्वस सिस्टम और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की बात करते हैं वो अच्छे से डेवलप नहीं होते ये चिल्ड्रन के अंदर विथ Cretinism. तो आगे जाके आप देख सकते हैं इस टाइप का जो चिल्ड्रन की डिफॉर्मिटीज़ आपको देखने को मिलती है चिल्ड्रन के अंदर, ये भी Cretinism वाला ही चिल्ड्रन है कि जिसके कारण बहुत सारे उसके सोशल सिचुएशन पे अफेक्ट पड़ता है, एजुकेशन के ऊपर, इनहेरिटेंस रहता है, न्यूट्रिशंस का भी उसको प्रॉब्लम रहता है, क्लाइमेट्स वो अच्छे से टॉलरेट नहीं कर पाता। तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस चिल्ड्रन को रहते हैं। सिम्टम्स देखें तो floppy infant, thick increase and tongue, tongue thick रहती है, पुअर फीडिंग, कॉन्स्टिपेशन रहता है, prolong jaundice and short physique. तो जो हम बात करते हैं कि प्रॉपर उसका बॉडी का डेवलपमेंट नहीं होता, तो यही है बात Cretinism की। Clinical features देखें तो कोर्स फेशियल फीचर्स आपको देखने के मिलते हैं, कि ये वाला जो पोर्शन आप देख सकते हैं कि नॉर्मल चिल्ड्रन के कंपेयर में जो डेवलपमेंट है वो प्रॉपर नहीं होती। फिर प्रोट्रूडिंग टंग, कि जो टंग है वो नॉर्मल से ज़्यादा थिक एंड इंक्रीज होती है टंग, एंड अम्बिलिकल हर्निया होता है इन्फेंट्स के अंदर। तो ये है उसके Clinical features. Umbilical hernia, tongue की ऑलवेज थ्रस्टी रहती है, protruding tongue, coarse facial features, severe mental retardation, कि मेंटली प्रॉपर वो चाइल्ड नॉर्मल नहीं होता बिकॉज उसका नर्वस सिस्टम की जो डेवलपिंग स्टेज में ही प्रॉपर डेवलप नहीं होता और उसके कारण ये जो उसके Clinical features देखने को मिलते हैं। TREATMENT की बात करें तो T three and T four यहाँ पे दिए जाते हैं पेशेंट को बिकॉज, uh, आयोडीन डेफिशिएंसी होगी तो आयोडीन ही ये डिसीज़ को क्योर कर सकते हैं कि iodine is, if iodine deficiency is the cause, कि जो उसका कोज आयोडीन है कि आयोडीन डेफिशिएंसी के कारण ऐसा हुआ है तो आयोडीन दे सकते हैं। और उसके बाद T three and T four की जो मेन हार्मोन्स है कि लाइक टी फोर मतलब कि Levothyroxine की एवरेज डोज 1.6 माइक्रोग्राम पर केजी, एज 50 टू 60 और कार्डियक डिसीज के अंदर must start at low dose 25 microgram per decilitre. Recheck thyroid hormone level every 4 to 6 weeks after a dose change. Aim for normal TSH. और हमारा टारगेट रहेगा कि पेशेंट का जो टीएसएच है वो नॉर्मल रहे। तो स्टार्टिंग में पेशेंट को लो डोज दिया जाता है कि 25 मिलीग्राम, सॉरी 25 माइक्रोग्राम या फिर उसके बाद आप 50 माइक्रोग्राम, और रेगुलरली उसका हार्मोन्स लेवल चेक करने के बाद ही डोज चेंज किया जाता है। कि यहाँ पे लिखा है कि 4 टू 6 वीक पे रेगुलरली उसका चेकअप करवाना ज़रूरी है। दूसरा है टी थ्री कि साइटोमेल का जो टैबलेट्स रहता है 5 टू 10 माइक्रोग्राम पर, ये उसका इंजेक्शन है और ये उसके टैबलेट्स। इंजेक्शन भी पचास से लेकर हंड्रेड की स्ट्रेंथ में भी मिलता है, as well as ten microgram के स्ट्रेंथ में भी आपको मिल जाता है। तो ये है टी थ्री मतलब कि लियो है, आप समझिए दोनों के स्पेलिंग में आप समझिए खास। टी थ्री के अंदर स्पेलिंग में है लियो, लियो थायरोनिन है, जबकि टी फोर के अंदर जो है वो है लीवो।
और Levothyroxine है, वो है लीवो और ये है थायरोनिन है, जबकि ये टी फोर वाली MEDICINE में लीवो थायरोक्सिन है। तो ये दोनों को आपको याद रखना है, must remember this two point कि T three and T four के जो मेडिकेशंस होते हैं उसका मेन ये कंटेंट, तो ये खास अच्छे से आप याद रखो। तो थायरोनिन है और तो वो लियो थायरोनिन, तो वो बना टी थ्री। अलग अलग वेल नोन फार्मा कंपनीज इसको प्रोड्यूस करती है, as well as T four की जो Levothyroxine है। सेकंड कंडीशन जो हमने सोची थी वो थी Myxoedema, कि जहाँ पे आ, हम देखिए तो myxoedema coma is rare syndrome that represent the extreme expression of severe long standing hypothyroidism. अब समझो कि ये HYPOTHYROIDISM लंबे समय तक चलता है, ट्रीट ही नहीं होता, तो Myxoedema की कंडीशन फॉर्म होती है और जिसके अंदर पल्मोनरी इन्फेक्शंस होते हैं, सेरेब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट्स होते हैं और कंजेस्टिव हार्ट फेलुअर। और ऐसे ये फैक्टर्स होते हैं कि जिसके कारण पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो यहाँ पे हम देखिए हाइपोथर्मिया यहाँ पे होता है, slur speech, shivering, clumsiness, feeling cold, ठंड लगती है आपको, हाइपोथर्मिया की इंटॉलरेंस टू कोल्ड जो हम बात कहते हैं, इंटॉलरेंस टू कोल्ड की ये जो पेशेंट है उसको ठंड सहन नहीं होती, तो वो हाइपोथर्मिया, हाइपोथर्मिया। हाइपरथर्मिया की जो फीवर होता है स्पेशली कि जिसके अंदर टेम्परेचर इंक्रीज होता है, बट यहाँ पे पेशेंट को काफ़ी ठंड लगती है, इरेशनल बिहेवियर होता है, हार्ट रेट स्लो होते हैं एंड फीलिंग कोल्ड। तो Myxoedema में स्पेशली हाइपोथर्मिया उसका मेन Clinical feature है जो आपको याद रखना है for the examination. Respiratory depression हो सकता है, अनकॉन्शियसनेस हो सकता है patient and dry and rough skin. तो ये आपको अच्छे से याद रखने हैं। TREATMENT हम जाने तो Levothyroxine, Levothyroxine 500 mg per day patient को दिया जाता है एंड Liothyronine वो 75 mg पर डे पेशेंट को दिया जाता है।
अदर हम देखें तो जब पेशेंट को हाइपोथर्मिया होता है, काफ़ी ठंड लगती है, तो रिवार्मिंग विथ ब्लैंकेट्स, ब्लैंकेट से उसकी बॉडी को वार्म कर सकते हैं आप, हीटर वगैरह भी लगा सकते हैं कि जिससे उसका बॉडी जो है वो गर्म रहे। Correction of hyponatraemia, nutrition related problem है तो वो करेक्ट करें। एंड जो आयोडीन की जो डेफिशिएंसी है वो उसका मेन है कि आयोडीन डेफिशिएंसी आप को नॉर्मल कर दे कि डेफिशिएंसी ना रहे आयोडीन, आयोडीन नॉर्मल हो जाए वो पेशेंट के अंदर, तो आगे जाके ये कंडीशन समय लेगा पर ट्रीट हो सकता है। And treatment of the precipitating incident. तो ये बात है Myxoedema की कि जो हमने स्टडी की HYPOTHYROIDISM के अंदर। नेक्स्ट लेक्चर में हम गोइटर के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे कि जो हमारा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा THYROID DISEASE के बारे में वो होगा गोइटर के ऊपर और किस तरह से गोइटर की TREATMENT की जा सकती है एंड वो होने के मेन कॉजेज, सिम्टम्स वगैरह जानेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। सो टिल देन ज्वाइन करिए व्हाट्सएप ग्रुप, ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का हेल्पलाइन नंबर है। सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए बेल आइकॉन, यूज़ करिए ऐप PHARMAROCKS, access study material, test series and video lecture in very affordable price. So good luck and all the best.